कोयल एक ब्रूड पैरासाइट पक्षी है। कोयल न केवल कौवे के घोंसले में अपितु अन्य अनेक पक्षियों के घोंसलों में भी अंडे रखती है। कोयल अपने अंडे अन्य पक्षियों के घोंसले में उनके अंडे गिराकर अपने अंडे रख देती है। ब्रूड पैरासिटिज्म रिलेशनशिप में एक पैरासाइट बर्ड किसी तरह से लाभ प्राप्त करता है, जबकि दूसरे होस्ट पक्षी को नुकसान होता है। कोयल पक्षियों को लंबे समय से एक पैरासाइट बर्ड के रूप में देखा जाता है, क्योंकि ये अपने अंडे दूसरे पक्षियों के घोंसलों में रखते हैं और अपना घोंसला नहीं बनाते। कोयल के अंडे कुछ कुछ कौवे के अंडों जैसे ही दिखाई पड़ते हैं। ज्यादातर में कोयल के अंडों में से चूजे कौवे के अंडों की तुलना में जल्दी बाहर आ जाते हैं और जल्दी बड़े भी हो जाते हैं। कोयल के बच्चे कौवे के अंडे और बच्चों को उसके घोंसले से नीचे गिरा देते हैं अथवा तो मार डालते हैं। अगर जीवित बच जाए तो होस्ट बर्ड अथवा तो कौवे के अपने बच्चों के साथ भोजन के लिए कंपटीशन करते हैं। कोयल के बच्चे चारा आगे होकर खुद खा जाते हैं और कौवे के बच्चे को खाने नहीं देते। इस प्रकार कोयल कौवे को धोखा देने के लिए सब जगह मशहूर है। किंतु आपको जानकर हैरानी होगी कि जहां कोयल कौवे से इतनी बड़ी सेवा लेकर उसे धोखा देती है, वही कोयल साथ ही साथ अनजाने में ही कौवे को बहुत बड़ा लाभ भी पहुंचा देती है। इस चीज को समझने के लिए आपको ये वीडियो अंत तक देखनी चाहिए। दरअसल सृष्टि का नियम है कि यदि हम एक बीज भूमि में डालते हैं, बोते हैं, तो वो उसे कई गुना करके लौटा देती है। यदि हम किसी से कुछ लेंगे तो हमें उसे ज्यादा करके लौटाना पड़ता है। यही सिद्धांत कोयल और कौवे के रिलेशनशिप में भी देखने में आता है। कोयल जब कौवे के घोंसले में जाती है तो कोयल और कोयल के बच्चे कौवे के घोंसले में बीट करते रहते हैं। इस बीट की दुर्गंध कौवे का शिकार करने वाले पशु पक्षी जैसे बिल्ली, बाज इत्यादि को, चील को सहन नहीं होती। और यदि बिल्ली, बाज इत्यादि को उनके पसंदीदा मीट के टुकड़े में, मांस के टुकड़े में कोयल की बीट भरकर दे दिया जाए तो वे उसको छूना भी पसंद नहीं करते, उल्टे दूर से ही भाग जाते हैं। और ये बात इस ओर इशारा करती है कि कोयल की बीट कौवे के शिकारी पशु पक्षियों से बचाने के लिए कितना शक्तिशाली और बढ़िया तरीका है। और इसी कारण से कोयल कौवे की रक्षा करते हुए कौवे की जनसंख्या को बढ़ाने में एक महत्वपूर्ण योगदान देती है।